फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आपके ही अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका लकी नंबर और लकी कलर भी पंचांग बताएंगे, दिशाशूल की जानकारी देंगे, साथ साथ आपको ये भी बताएंगे सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। और प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास प्रॉब्लम को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं Kamal Nandlal के राशिफल की पंचांग के साथ में। तो दिन है बुधवार का, तारीख है 7 अगस्त 2024, श्रावण शुक्ल तृतीया पर चंद्रमा सिंह राशि और पूर्वा फागुनी नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा यानी कि लकी नंबर रहेगा 5, लकी कलर रहेगा ग्रीन, लकी डायरेक्शन रहेगी नॉर्थ ईस्ट, राहु काल रहेगा दोपहर को बारह बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर के दोपहर को दो बजकर सात मिनट तक। रवि योग रहेगा रात को साढ़े आठ बजे से लेकर अगले दिन सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर को दो बजकर दस मिनट से लेकर के शाम को तीन बजकर चौंतीस मिनट तक। विशेष क्या है, हरियाली तीज है, बड़ा खास दिन माना जाता है माता पार्वती का, शिव परिवार के पूजन का, और ऐसे में माता पार्वती का पूजन किया जाएगा। और हमारा जो स्पेशल उपाय है वो भी माता पार्वती से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको स्पेशल उपाय में माता पार्वती की कृपा से सुखद दाम्पत्य जीवन कैसे प्राप्त होगा। उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखना पड़ेगा आपको। साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि जो दिशाशूल है वो रहेगा उत्तर दिशा में, इसलिए उत्तर दिशा की ट्रैवल करने से बचें। अगर ट्रैवल करना ज़रूरी हो तो थोड़ी सी मिश्री खाकर आप ट्रैवल कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं Kamal Nandlal के राशिफल की। पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, कामकाज पर ध्यान देने का प्रयास करेंगे। नौकरी में लाभ होगा, धन लाभ के योग हैं, कामकाज में बाधा आएगी, छात्रों की पढ़ाई में अरुचि रहेगी। उपाय ये करें कि कांच के बर्तनों का प्रयोग करें। शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। रोजगार सफल रहेगा, कार्यक्षेत्र में लाभ के मौके मिलेंगे, परिवार में खुशनुमा माहौल बना रहेगा, कारोबारी मौके मिलेंगे, जीवन साथी पूरा सहयोग देगा। उपाय ये करें कि मूंग के दाने तिजोरी में रखें। शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। मिथुन राशि वालों, कार्यक्षेत्र में उन्नति की संभावना है, कारोबार में वृद्धि होगी, जीवन साथी से पूरी <clears throat> मदद मिलेगी, आत्मबल में वृद्धि की संभावना है, पैसों से जुड़े विवाद भी सुलझने के योग हैं। उपाय ये करें कि इच्छा अनुसार पिस्ता खाएं। शुभ अंक 1 रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। मन में उत्साह बना रहेगा, बच्चों के साथ में समय बिता पाएंगे, सामाजिक कार्यों में हिस्सा लेंगे, मित्रों के साथ में संबंध सुधरेंगे, मन में कंफ्यूजन की स्थिति रह सकती है। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए दाना पानी रखें। शुभ अंक 7 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी।
पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। कार्यस्थल का माहौल अनुकूल बना रहेगा, पड़ोसियों के साथ में गलतफहमी होने की संभावना है, इसलिए सतर्क रहें। लाभ के, कारोबारी लाभ के अनेक मौके मिल सकते हैं, ऐसे योग हैं। छात्र जो है पढ़ाई लिखाई में सफल रहेंगे। अपनी भाषा पर थोड़ा सा काबू बनाए रखें। उपाय क्या करें कि पर्स में पाँच रुपए का सिक्का रखें, शुभ अंक छः रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। छठी राशि कन्या यानी वर्गों की बात करेंगे। घरेलू माहौल सुखद रहेगा, छात्रों को, को खुशखबरी मिलेगी, सुख साधनों में वृद्धि की संभावना है, पिता से आर्थिक सहयोग की प्राप्ति हो सकती है। सेहत पर थोड़ा सा ध्यान बनाए रखें। उपाय क्या करें कि हरे पेन से श्रीम लिखकर तिजोरी में रखें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। दाम्पत्य जीवन मधुर रहेगा, कारोबार को लेकर कुछ चिंताएं बनी रहेंगी, लेन देन, आर्थिक लेन देन से थोड़ा बचाव रखें। सरकारी कामकाज में भागदौड़ करनी पड़ सकती है, सोचे हुए कामकाज पूरे होने के योग हैं। उपाय क्या करें कि धर्मस्थल में हरा कपड़ा चढ़ाएं, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। हड़बड़ी में कोई भी फैसला लेने से बचें, कार्यक्षेत्र में शत्रुओं से सतर्क रहें, रिश्तेदारी में भ्रमित रह सकते हैं आप, दोस्तों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, नौकरी में अच्छे प्रस्ताव मिल सकते हैं। उपाय क्या करें कि पौधों के गमले बालकनी में रखें, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। नवी राशि धनु यानी सेजिटेरियस की बात करेंगे। व्यवसाय में धन लाभ के योग हैं, पिता से कोई उपहार मिल सकता है, पुराने दोस्तों से मुलाकात होगी, खर्चों पर काबू रखें, घर पर मेहमानों का आगमन होगा। उपाय क्या करें कि किसी गरीब कन्या को पैसे दान करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। कारोबार में मित्र सहयोग देंगे, व्यर्थ के तनाव से बचें, सेहत पर पूरा ध्यान दें, हर निर्णय बहुत सोच समझ करके लें, समाज में मान सम्मान मिलेगा। उपाय क्या करें कि उत्तरमुखी होकर के ब्रीम का जप करें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कार्यक्षेत्र में नए मौके मिलेंगे, फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, कारोबार में लोग मदद करेंगे, दफ्तर का माहौल बेहतर बना रहेगा, सेहत पर थोड़ा सा ध्यान दें। उपाय यह करें कि गाय को हरी सब्जी खिलाएं, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। दफ्तर में कोई नई जिम्मेदारी मिल सकती है, खर्चा कुछ अधिक हो सकता है, कामकाज में सुधार आएगा, बेरोजगारों को नौकरी मिलने के योग हैं, मित्रों के सहयोग से कामकाज भी पूरे हो सकते हैं। उपाय क्या करें कि यथासंभव लौकी का सेवन करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। तो दोस्तों समय है ये जानने का कि सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। सबसे पहले बात करेंगे सफलता पाने के लिए सभी राशि वाले क्या करें। तो देखिए खास दिन है, ये दिन है हरियाली तीज का, माता पार्वती के पूजन का विधान है इस दिन, और बुधवार होने के कारण इसकी बहुत ज़्यादा महत्वता बढ़ गई है। तो ऐसे में क्या करें, माता पार्वती का पूजन करें शिवालय जाकर, और माता पार्वती पर मेहंदी, हरे कांच की चूड़ियाँ, मिश्री, हरा कपड़ा वगैरह चढ़ाएं।
हरे मूंग का दान करें, पिस्ता का सेवन करें, मिश्री कांसा घी खरीदना शुभ रहेगा, पलास का पेड़ लगाना शुभ रहेगा, ईशान कोण की यात्रा, ईशान दिशा की यात्रा शुभ रहेगी। अब जान लेते हैं असफलता से बचने के लिए क्या ना करें। तो देखिए, शाम के समय घर में अंधेरा ना रखें, स्त्री वर्ग का कदापि मजाक ना उड़ाएं, फिरोजी रंग के कपड़े ना पहनें, मांस मदिरा का सेवन ना करें, नमक का दान और उपयोग ना करें, उत्तर दिशा की यात्रा ना करें। तो दोस्तों, समय है आज के स्पेशल उपाय का। वो स्पेशल उपाय जो सुखद दाम्पत्य जीवन की प्राप्ति करवाएगा। खास दिन है हरियाली तीज का, बुधवार का दिन है, और ज़्यादा इसकी महत्वता बढ़ गई है। माता पार्वती के पूजन का विधान है, तो क्या करें, माता पार्वती का पूजन करें शिवालय जाकर, और सुखद दाम्पत्य जीवन के लिए माता पार्वती पर मेहंदी चढ़ाकर किसी सुहागन ब्राह्मणी को दान करते हैं। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम शिवांगन्यै नमः, मतलब शिव की अर्धांगिनी, ओम शिवांगन्यै नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, सुखद दाम्पत्य जीवन की निश्चित प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।